देश के शुपशिद्य हार्ष अभिनेता राजपाल यादव पीली भीत में अपनी एक नई फिल्म की सूटिंग करने जा रहे हैं इस फिल्म का नाम मावान है महार्ष बाल मीक पर आधारित इस फिल्म में उनका करेक्टर भी कुछ उनकी तर्ज पर ही है पहले वे एक सिकारी वी यहीं भक्षक की रूप में नजर आयेंगे और उसके बाद बने जीवों के रच्चक बन जाते हैं तथा बाद में सिक्षक बनकर दुनिया को बने जीव सेरक्षन व आपर्यावान स्रक्षन का संदेश देंगे इसके जरिये वे आशकर आवार्ड जीतना चाहते हैं इक चंगल की कहानि है और एक शिकारी की कहानी है तो है तोकि छूगा लेक से लेकर और फीली भीत तग और आगे चले जाहिए आप उठीमा टरूब्क ठीविद्वे जनगल है और अपनी जो रिज़र्व से लेकर क्या बता है कि तिली भीत जो है ना वो बिल्कुल ओत प्रोत है जल जंगल जमीन बातावन से और लोग बोलते ना कि यहां स्वर्ग नहीं है लेकिन अगर प्रकर्टी के रूप में बहुत जगे स्वर्ग पाये जाते हैं तो हमारे तीली भीत जिस फिल्म के बाद पिछली बार सोई थी इन स अपनी फिल्म बनाकर फिल्म सेटी का आजाज करूंगा उसी मावान की हम लोग अब तैयारी कर रहें क्या तैयारी क्योंकि दो साल से आप मालूम है कि करोणा ने सब सिस्टम बिक्पल लग कर दिया था अब जो है अब करोना से भगवान पूरी दुनिया पो मुक्ति दिला है और दीरे दीरे अब यह हम लोगों की जिन्दगी दूर जाए ताभी कुछ कर्म करें और उसी की स्रंकला में कुछ उप पूचे पिछले एक साल से फिल्म बनाकर जो है वो करोना की वज़े से बिल्कुल अलग इसने चल नहीं थी तो अब जो है ओड़ी टीटी के जमाने कि अब जो है फिल्म इल्डशी दुबारा जो है रौकर तरीके से इंचार मेलें रॉटे कुछा है तो मेरी इच्छा है कि मार्च अपरेल में शूटिंग इस अतम कर दो है कितने दिन चलेगी पिली इसमें तो 2022 में कंप्लीट कर लेंगे क्योंगी चुना होती है बहुत है फिल्म शूटिंग लेके लेकिन हमें कुरी उमिद है कि अपने पिली इसके प्रिशासन और सब्गा को सपोर्ट मिल जाएगा वार्ट सब्गा मेर्या का तो बहुत अच्छ इसमें कितने कलाकार किस तरीके स्काम करेंगे कितने लोग विद्गूल इंटर्नेशनल फिल्म है जिसमें यह कुछ लेकि जैसे हमने हमेशा 10% टॉप लास फिलम काम किया है तो यह फिल्म भी आपकी जो होगी तो देश दुनिया के सामने अच्छी फिल्म लगनी चाहिए तीन घंटे फिल्म है 100-100 मिनट की तीन इस्टोरिय मतलब लेकिन तीन फिल्म हम दिखाएंगे तीन इस्तों गयोगी एक में आप शिकारी के रूप में रहेंगे एक में बक्षक एक में रक्षक एक में शिक्षक शिक्षक बहुत बढ़िया और यहां क्या कुछ इस्थानी लोगों को भी इसमें तहीं सहीयोग की तरीके स्क्राइब शूटिंग होती है स्थानी लोगों का ही फायता होता है बाकी और किसी का नहीं और हमिशा कोशिश करूँगा कि रुहल खंड की इस धरती पे जो है उस्थानी और बाहरी तब का एक प्रापर कॉमिनेशन आज जो मावान किसी जोपडी में रहता है आप सुझे सा बताया था तो क्या इधर इसमें रमनगरा तरफ जो आप पता रहते हैं पुछ जोपडी आपने आज देखी भी हैं चूका लेक के समझे चालीज किलो मिटर चारो तरफ भी रहेगी तो बहुत सब्सक्राइब हम लोग पर नई फिल्म पर हां पूरी कोशिश कर रहे हैं क्योंकि फिल्म एक आदमी से बनती नहीं है फिल्म में सब्सक्राइब सो लोग तो बैक्ग्रावन में लगते हैं बनाने की तो लेकिन यह है कि पहले यह करोना की बज़े से दिस्टरगवा आप दो तीन-चार महीने चुन पर भी आपने काफी ज़्यादा काफी विति के रोहेल खन पूरी सब बात चलती रही तो इस पर भी हम लोग क्या मतला अपनी फिल्म बना कर ही से वह सुरुआ तरने जा रहे हैं क्या कहेंगे तो आप मानिक चलो कि पिली भीत अपने आपने नेचुरल फिल्म सिटी है जो एक गुरे गाओ इस तो हमारी जो मदर फिल्मिट सिटी है उसकी छोटी वैल है अशिंता मत परो और कितनी